तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, Learn And Earn के यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। हम अपने C++ के कोर्स को आगे लेके बढ़ते हैं और अब हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो भी हमारा template का टॉपिक होगा। हम पहले भी template के टॉपिक को डिस्कस कर रहे थे। हमने template के टॉपिक में डिफरेंट चीज़ों को डिस्कस किया। हमने देखा template के टॉपिक का सिंटैक्स किस तरह हम यूज़ करते हैं, और अगर मैं आपको दिखाऊं तो हमने देखा था कि template का आप कीवर्ड लगाएंगे और उसके बाद आप लिखेंगे क्लास, और क्लास के बाद आप एक आर्ग्यूमेंट देंगे। वो आर्ग्यूमेंट बिहेव करेगा एज your data type, कि हमारे डाटा टाइप के तौर पे वो आर्ग्यूमेंट बिहेव करेगा और वो डाटा टाइप हम इंट मेन में डिफ-, डिफ-, डिफाइन करेंगे कि वो आर्ग्यूमेंट क्या होगा। तो और उसके बाद फिर, अ, हम उसके हमने क्या क्लास सिंपल जिस तरह हम क्लास क्रिएट करते हैं उसी तरह हम एक क्लास क्रिएट करेंगे। बस जिस जिस जगह पे हमारा, अ, अ, डाटा टाइप लगेगा उस जगह पे हम टी लगा देंगे। अगर हम फंक्शन के अंदर वॉइड लिख रहे हैं तो हम वॉइड ही लिखेंगे। अगर हम वॉइड नहीं लिखते, वॉइड की बजाय हम उसकी जगह पे इंट फ्लोट वगैरह लिख रहे हैं, कोई डाटा टाइप शो करवा रहे हैं, तो हम उसकी जगह भी ये टी का आर्ग्यूमेंट लिखेंगे। अब जो हमारा लाजमी नहीं है, जो आपका ये वॉइड है ये आपका एक डाटा टाइप नहीं है। वॉइड आपका कोई वैल्यू रिटर्न नहीं करता, इसलिए जहाँ पे आप जो सा मर्जी डाटा टाइप यूज़ करना चाह रहे हैं आप वॉइड को यूज़ करने, कर सकते हैं। लेकिन जहाँ पे अगर आप इंट यूज़ करना चाह रहे हैं, अगर आप यूज़ करना चाह रहे हैं फ्लोट यूज़ करना चाह रहे हैं, तब आप इसको, इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं template को। फिर हमने देखा मेन पे हम किस तरह ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। तो हमने देखा मेन पे हम क्लास का नाम लिखते हैं, उसके बाद हम एंगुलर ब्रैकेट्स लगाते हैं और उनके अंदर हम अपने डाटा टाइप को लिखते हैं, जो कि हमारा data type as an argument parameter pass होता है और पास होके हमारे इस जगह पे आए थे टी पे, टी पे आया था। फिर टी पे हमारे इसकी वैल्यू सेव हो जाती है और उसके बाद हम अपना ऑब्जेक्ट लिखते हैं और अगर आगे हम ऑब्जेक्ट का parameter देना चाह रहे हैं तो हम वो parameter भी दे देते हैं। तो हमने ये देखा था। तो उसके साथ साथ फिर हमने दूसरी क्लास में देखा कि हम किस तरह मल्टीपल parameters पास कर सकते हैं। लाइक एक साथ अगर मैं चाह रहा हूँ कि मैं अपनी क्लास के अंदर फ्लोट भी यूज़ करूँ तो मैं फ्लोट भी यूज़ कर सकता हूँ। अगर मैं करेक्टर यूज़ करना चाह रहा हूँ तो मैं करेक्टर भी, एक ही क्लास के अंदर दो डिफरेंट डाटा टाइप यूज़ करना चाह रहा हूँ तो वो कै-, मैं कैसे यूज़ कर सकता हूँ। उसके लिए हमने देखा था कि हम कोमा लगा के यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम तीसरी एक क्लास देखेंगे। इस क्लास में हम देखेंगे कि किस तरह अगर हम अपना क्या कोई ऐसा मेथड है कि हम अपने जो ये डाटा टाइप है इसको इस जगह पे हम डिफाइन कर सके और इसको इस जगह पे हम डिफाइन ना करें। तो जी बिल्कुल हमारे पास ऐसा, अ, मेथड भी है। अब हम जो अब देखेंगे इसको थोड़ा सा एडवांस लेवल में लेके जाएंगे। एडवांस से मतलब कि एडवांस तो नहीं आप इसको कह सकते, लेकिन जी जो अभी तक हमने template के लिहाज से किया उसमें आप कह सकते हैं, क्योंकि अभी हम इसमें कंस्ट्रक्टर यूज़ करेंगे और एक दो कीवर्ड्स वगैरह यूज़ करेंगे। वो एडवांस तो नहीं है, खैर से हमने पहले भी उसको डिस्कस किया हुआ है, हम उसको देख चुके हैं। तो अब हम अपनी न्यू फाइल क्रिएट करते हैं क्लास 66 के नाम से।
तो मैं इधर आता हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ क्लास डॉट सी पी पी और इसके साथ ही मैं एंटर दबाता हूँ। एंटर दबाऊंगा तो मेरा यहाँ पे स्टार्टर आ जाएगा। तो और इस, ये मैंने स्टार्टर लगाया और मैंने आपको कुछ बातें और भी बताई थी template के बारे में। मैंने आपको बताया था कि जो template है इसको आपने बड़े ध्यान से सीखना है। अगर आपने template और एस टी एल सीख लिया तो आपकी programming बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, कॉम्पिटिटिव programming आप सीख लेंगे। तो आप अपने जो साथ के दोस्त हैं, आपके दोस्त हैं, आप उनसे दस गुना ऊपर चले जाएंगे कि programming में आप उनसे दस लेवल अप हो जाएंगे। तो इसलिए अगर आपको templates नहीं आए तो आप एस टी एल भी नहीं सीख सकेंगे। तो आपने पहले templates को ध्यान से सीखना है। तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक क्लास क्रिएट करते हैं template की हेल्प से और different arguments, multiple arguments use करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ template, कीवर्ड लगाया, एंगुलर ब्रैकेट लगाई और उसके अंदर मैं लिखता हूँ क्लास। क्लास के साथ मैं यहाँ पे डब्ल्यू लिखूंगा, कॉमा लगाऊंगा, फिर क्योंकि हम मल्टीपल यूज़ कर रहे हैं तो एक और क्लास और उसके साथ फिर यहाँ पे मैं ई लिख दूंगा और एंगुलर ब्रैकेट्स को मैं क्लोज कर दूंगा। जैसे ही मैंने अपनी एंगुलर ब्रैकेट को क्लोज किया उसके साथ ही मैं नेक्स्ट लाइन पे जाता हूँ और मैं जिस तरह अपनी आम क्लास डिफाइन करते हैं उस तरह मैं अपनी क्लास डिफाइन करूँगा और क्लास का मैं कोई भी नाम लिख दूंगा। लाइक मैं क्लास का नाम लिख देता हूँ सिंपल, या टेक्स्ट लिख देता हूँ, जो भी आप लिखना चाहें ये आप पे डिपेंड करते हैं। मैंने टेक्स्ट लिख दिया, उसके बाद मैं कर्ली ब्रैकेट्स लगा रहा हूँ। कर्ली ब्रैकेट्स लगा के जहाँ जहाँ पे मैं अपना डेटा टाइप यूज़ करना चाह रहा हूँ उसकी जगह पे मैं डब्ल्यू और ई को यूज़ करूँगा। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं कि लेट के हमारा जो मैं ऑब्जेक्ट भी क्रिएट कर लेता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो डब्ल्यू और ई में। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे अपनी क्लास का नाम लिखते थे, लाइक मेरी क्लास का नाम है टेक्स्ट, मैं यहाँ पे टेक्स्ट लिखूंगा, एंगुलर ब्रैकेट्स लगाई, एंगुलर ब्रैकेट्स के अंदर हम अपनी जो डेटा टाइप है वो लिखते थे कि डब्ल्यू के लिए क्या डेटा टाइप मैं लिखना चाह रहा हूँ। मैं कहता हूँ डब्ल्यू के लिए डब्ल्यू मेरी एज आ फ्लोट बिहेव करे और उसके साथ साथ जो मेरी ई है वो मेरा ई का आर्ग्यूमेंट मेरा एज एन इंटीजर बिहेव करे। तो उसके बाद मैं अपनी एंगुलर ब्रैकेट्स को क्लोज करूंगा और उसके बाद मैं अपना ऑब्जेक्ट डिफाइन करूंगा। ऑब्जेक्ट मैं क्रिएट कर लेता हूं अपना माई के नाम से। तो माई का मेरा ऑब्जेक्ट है और इसके साथ मैं इस ऑब्जेक्ट को parameters दे दूंगा। parameters मैं देता हूँ 4.5 और उसके साथ साथ मैं देता हूँ 7 के। तो यहाँ तक ओके हो गया हमारा जो था। और उसके साथ साथ मैं यहाँ पे एक लगा लेता हूँ सेमी कोलन, मैं इस जगह पे भी सेमी कोलन लगा लेता हूँ क्लास के एंड पे। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मेरा यहाँ पे एरर किस चीज़ का आ रहा है मैं देख लेता हूँ। हम्म, तो शायद हमने अभी तक पैराम ये नहीं क्रिएट किया, जो हमारा कंस्ट्रक्टर है उस वजह से आ रहा है। तो जब हम कंस्ट्रक्टर क्रिएट करेंगे तो ये एरर रिमूव हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, मैं एक प्राइवेट इंटीजर्स क्रिएट करता हूँ। लाइक मैं कहता हूँ int int s comma int int d। तो अब आप लोगों ने क्या बताना, क्या मैंने सही तरीके से किया है? जल्दी से बताएं। आप लोगों के पास एक मिनट के लिए मैं ब्रेक ले रहा हूँ। तो बिल्कुल सही आप लोगों ने बताया कि ये मेथड सही नहीं है। मैं इसमें अपने डाटा टाइप की जगह मैं अपने W और E को यूज़ करूँगा। अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा जो S है वो एज एन फ्लोट बिहेव करे तो मैं इसके साथ W लगा दूंगा। अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा D भी एज एन फ्लोट बिहेव करे तो मैं इसके साथ भी W लगा दूंगा। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा जो D है वो एज एन इंटीजर बिहेव करे तो मैं इसके साथ E लगा दूंगा। तो E मेरा इंटीजर का डाटा टाइप है और W मेरा फ्लोट का डाटा टाइप है। तो अब मैं आगे जाता हूँ, मैं क्या करूँगा, अब आपको यहाँ पे बेनिफिट क्या आता है इसका कि आपने एक जगह क्लास का डाटा टाइप चेंज करना है, वो हर जगह आपका वो डाटा टाइप आ जाएगा कि जहाँ जहाँ पे W होगा वहाँ वहाँ पे W आ जाएगा, फ्लोट आ जाएगा। तो सिमिलरली ये मैंने अपने कुछ जो हम कहते हैं हम प्राइवेट इंटीजर वेरिएबल्स डिफाइन कर ली और इसके बाद मैं यहाँ पे पब्लिक में जाता हूँ। पब्लिक के अंदर हम एक अपनी क्लास का कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर लेते हैं जिसमें हम अपनी वैल्यूज़ को इनिशियलाइज करेंगे। तो कंस्ट्रक्टर कैसे हम इनिशियलाइज करते थे, हम क्लास का नाम लिखते थे, उसके बाद मैं यहाँ पे लिखूँगा W और W के बाद जो मेरा पीछे से parameter आएगा वो मैं लिख दूंगा। लाइक मैं यहाँ पे लिखता हूँ M कोमा और E के साथ मैं लिख लेता हूँ N। यहाँ भी अगर आप इसको कोई वैल्यू दे दें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि पता रहे कि ये आपको कंफ्यूज कर रहा है डब्ल्यू एस टी। तो मैं इसको कहता हूँ डेटा, ताकि कंफ्यूज ना हो हम, और इसको मैं कहता हूँ डेटा वन।
तो अब हम क्या करेंगे, अब हम ये हमने हमारा जो कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर रहे हैं तो हम यहाँ पे आते हैं, कंस्ट्रक्टर को पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर है। यहाँ पे अंदर मैं कहता हूँ कि W is equal to, sorry W नहीं, हमारा जो डेटा है वो इज इक्वल टू आएगा और data is equal to M और similarly data one is equal to N. ये मैंने अपना डाटा और डाटा वन अपना इनिशियलाइज कर लिया कंस्ट्रक्टर के थ्रू। अब मैं अपने एक जो कहते हैं मैं अपना एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ और फंक्शन का नाम मैं रखता हूँ वॉइड, और वॉइड शो का फंक्शन क्रिएट करता हूँ, वॉइड शो, और वॉइड शो के फंक्शन में मैं सी आउट करा दूंगा। मैं सी आउट कराता हूँ, C out first data is endl, और सिमिलरली हमारा जो सेकंड डेटा होगा डेटा वन। तो अब मैं इसको सी आउट करवाऊंगा। तो अभी हमारा कुछ नहीं, अभी हम पहले वाले तरीके को ही लेकर चल रहे हैं। तो सिंपल मैं अपनी नेक्स्ट लाइन पे आता हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि माय डॉट शो और सेव करता हूँ। सेव करके मैं इसको रन करता हूँ। तो देखिए 4.5 और 7 आ गया। अब हम देखते हैं Default parameter क्या होते हैं। लेट्स सी कि हम सपोज करते हैं कि मैं इस जगह पे अपना डाटा टाइप नहीं देना चाहता या मैं किसी वजह से नहीं दे पाता, तो हम कर डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स दे देंगे कि मैं डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट क्या दूंगा। मेरा डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट होगा कि W is equal to float, कि मैं यहाँ पे इसको डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट दे रहा हूँ, और E is equal to मेरा इंट। और अब मैं सेव करूँ तो अब स्टिल मेरा प्रोग्राम जो है वो सही रन होगा। तो मैं सेव करके रन करता हूँ इसे, बल्कि मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे मैं इसको 4.6 कर देता हूँ, क्योंकि तो देखें 4.6 और 7 आ गया। स्टिल हमारा प्रोग्राम सही तरह रन हो रहा है। तो अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि W का parameter डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट नहीं करता, मैं E का डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट दे रहा हूँ और यहाँ पे मैं W, W का आर्ग्यूमेंट देके चेक करता हूँ कि क्या ये रन होता है कि नहीं होता, क्योंकि बच्चों का सवाल आता है ना, सवाल तो कहीं से भी आ सकता है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे फ्लोट देता हूँ, फ्लोट दे दिया मैंने और सेव किया। सेव करने के साथ साथ मैं इसकी वैल्यू फिर चेंज कर देता हूँ, अब सात वाले ही करता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ नाइन। सेव करता हूँ, सेव करके मैं रन करूँगा तो देखिए हमारा नाइन आ गया। अब मैं अगर इसको बजाय इसके कि नाइन करके मैं इसको एक काम करूँ, जे कर दूँ और यहाँ पे मैं इसको करेक्टर कर देता हूँ कि ये मेरा एज अ करेक्टर बिहेव करे। तो मैं इसको सेव करके अब रन करता हूँ तो देखते हैं क्या ये हमारा रन होता है कि नहीं। मैं चाह रहा हूँ कि ना रन हो लेकिन वो रन हो जाता है। तो देखें हम इस तरह अपने डेटा टाइप को पास कर सकते हैं। अगर हम थर्ड parameter देना चाह रहे हैं तो हम थर्ड parameter भी दे सकते हैं इसको, कि अगर आप कोई थर्ड parameter दे रहे हैं तो आप वो भी दे सकते हैं। बस आपने क्या करना है, आपने इसके आगे कोमा लगाना है, कोमा लगा के आपने फिर यही प्रोसीजर दोहरा देना है। इसी तरह आप थर्ड भी दे सकते हैं, फोर्थ parameter भी दे सकते हैं, फिफ्थ भी दे सकते हैं, सिक्स भी दे सक-, दे सकते हैं। तो डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स की मैं अब यहाँ पे आपको एक बात बताऊँ, ये डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स आपके तब रन, रन होंगे जब आपके यहाँ पे आर्ग्यूमेंट अवेलेबल नहीं होगा। कि जैसे ही मेरा यहाँ पे आर्ग्यूमेंट अवेलेबल होगा तो मेरा डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट रन नहीं होगा। कि लाइक अगर मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट w का भी इंटीजर कर दूँ कि मेरा w का डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट भी इंट ही है, लेकिन देखिए मेरा स्टिल जो फ्लोट ही आएगा। तो मैं इसको सेव करता हूँ, सेव करके रन करता हूँ तो देखिए मेरा 4.6 ही आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि मेरा डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट तब काम करेगा जब मेरा यहाँ पे फॉर्मल आर्ग्यूमेंट अवेलेबल नहीं होगा। मेरा, मैं जब ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हुए मैंने वो आर्ग्यूमेंट नहीं दिया होगा, मैंने इसको डिफाइन नहीं किया होगा कि कौन सा डेटा टाइप जाए, तब मेरा ये वर्क करेगा, अदरवाइज ये काम नहीं करेगा। ये सिर्फ तब काम करेगा यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट जब यहाँ पे मैंने नहीं दिया हुआ। जब मैं यहाँ पे दे दूंगा तो फिर मेरा ये वाला आर्ग्यूमेंट यूटिलाइज होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स और Default parameters की समझ आ गई होगी template में। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।